नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel online exams Taiyari पर। तो दोस्तों ये है रोजगार समाचार जो कि December 2023 के 4th week के बारे में है। तो दोस्तों ये 20 फॉर्म निकले हैं, तो दोस्तों इन्हें ज़रूर देखें। और दोस्तों इसमें क्या-क्या क्वालिफिकेशन है, कौन-कौन सी वैकेंसी है, इन सब की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों इनके बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखें, जिससे कि इस वीडियो की संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त हो सके। और दोस्तों मैंने इसे तैयार किया है केंद्र सरकार की एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ के द्वारा तैयार किया गया है। तो दोस्तों पहली वैकेंसी है बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड है। दोस्तों एग्जाम है Bihar special school TET exam 2023। दोस्तों क्वालिफिकेशन है इसकी twelfth pass, DElEd oblique BEd special या बीएड एंड बीएड स्पेशल है, सर्टिफिकेट या डिप्लोमा। दोस्तों एज है इसकी 18 से 37 ईयर ये मेल के लिए है और फीमेल के लिए 18 से 40 ईयर है। दोस्तों इसकी लास्ट डेट है यह 27 December 2023 रखी गई है, ये बढ़ाई गई है दोस्तों। और एप्लीकेशन फीस है इसकी 760 से 1140 तक। दोस्तों ये ऑनलाइन फॉर्म भरना है और दोस्तों मेल एंड फीमेल कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगली वैकेंसी है दोस्तों राजस्थान हाई कोर्ट है। दोस्तों पोस्ट है इसमें 230 सिस्टम असिस्टेंट की। दोस्तों एलिजिबिलिटी है graduation, BE, BTech and other. दोस्तों एज है 18 से 40 ईयर। अप्लाई डेट है दोस्तों 4 जनवरी 2024 से 3 फरवरी 2024 तक है। दोस्तों एप्लीकेशन फीस है इसकी 450 से 750 रुपये तक है। सैलरी है इसकी 26,300 से 83,500 रुपये तक है। दोस्तों ये फॉर्म आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगली वैकेंसी है steel authority of India limited. इसमें पोस्ट है दोस्तों 92 है मैनेजमेंट ट्रेनिंग यानी टेक्निकल की। एलिजिबिलिटी है इसमें बीई, बीटेक, ट्रेड। दोस्तों इसमें एज है मैक्सिमम 28 ईयर। लास्ट डेट है इसकी 31 December 2023 है। एप्लीकेशन फीस इसे निःशुल्क रखा गया है। सैलरी है 50,000 से 1,80,000 पर मंथ। ऑनलाइन भरना है और ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगली वैकेंसी है Uttar Pradesh public service commission है। दोस्तों इसमें पोस्ट है 45 उत्तर प्रदेश टेक्निकल एजुकेशन है, टेक्निक या ट्रेनिंग एग्जाम 2023। एलिजिबिलिटी है इसमें graduation, BE, BTech and other. Age है 21 से 40 ईयर। लास्ट डेट है 18 जनवरी 2024 इसकी लास्ट डेट है। एप्लीकेशन फीस है 25 रुपये से 225 रुपये तक। इसकी सैलरी रहने वाली है 44,900 से 1,42,000 तक। ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और ये फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई करना है।
अगली वैकेंसी है Delhi subordinate service selection board है। दोस्तों इसमें पोस्ट है दो हज़ार तीन सौ चौवन, जिसमें जूनियर असिस्टेंट है, असिस्टेंट है, जूनियर स्टेनोग्राफर है, स्टेनोग्राफर है and lower division clerk LDC बोलते हैं उसे। एलिजिबिलिटी है इसमें ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएशन। और दोस्तों इसमें अप्लाई डेट है 9 जनवरी से 7 फरवरी 2024 तक। एप्लीकेशन फीस है इसकी 0 से 100 रुपये तक है। और दोस्तों इसे ऑल इंडिया के male and female candidate form को अप्लाई कर सकते हैं। ये फॉर्म ऑनलाइन है। अगली वैकेंसी है central bank of India, post है इसमें चार सौ चौरासी सफाई कर्मचारी एंड सब स्टाफ है। दोस्तों एलिजिबिलिटी है टेंथ पास और दोस्तों एज है इसमें 18 से 26 ईयर। लास्ट डेट है 9 जनवरी 2024। एप्लीकेशन फीस है एक सौ पिचहत्तर से आठ सौ पचास रुपये तक। और दोस्तों इसकी सैलरी रहने वाली है अट्ठाईस हज़ार एक सौ पैंतालीस पर मंथ। ऑनलाइन फॉर्म को आपको भरना है। ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगली वैकेंसी है झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है। इसमें पोस्ट है दोस्तों उनचास सौ उन्नीस झारखंड कांस्टेबल कॉम्पिटेटिव एग्जाम। दोस्तों एलिजिबिलिटी है टेंथ पास, एज है 18 से 25 ईयर मेल के लिए, 18 से 28 ईयर फीमेल के लिए। और दोस्तों अप्लाई डेट है ये 15 जनवरी 2024 से 14 फरवरी 2024 रखी गई है। एप्लीकेशन फीस पचास रुपये से सौ रुपये रखा गया है। सैलरी है इसकी इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये per month. Male and female candidate इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ये फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई करना है। अगली वैकेंसी है intelligence bureau ministry of home affair. दोस्तों पोस्ट है इसमें 226 असिस्टेंट सेंट्रल इंटेलिजेंस ऑफिसर या टेक्निकल की। दोस्तों एलिजिबिलिटी है इसमें बीई बीटेक पीजी विथ 2021, 22, 23 के स्कोर कार्ड के साथ में। एज लिमिट है इसकी 18 से 27 ईयर। लास्ट डेट है 12 जनवरी 2024। एप्लीकेशन फीस है 100 से 200 रुपये तक और इसकी सैलरी रहने वाली है चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार पर मंथ। ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ये फॉर्म भी ऑनलाइन ही अप्लाई करना होगा। अगली वैकेंसी है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन है, यानी कि एनडीए की। दोस्तों पोस्ट है इसमें 400 पोस्ट है। नेशनल डिफेंस एकेडमी ये एंड नेवल एकेडमी एग्जामिनेशन 2024। दोस्तों एलिजिबिलिटी है ट्वेल्थ पास या appearing twelfth in class. Age limit है दोस्तों 2 जुलाई 2005 से 1 जुलाई 2008 तक आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। लास्ट डेट है इसकी 9 जनवरी 2024। एप्लीकेशन फीस है 0 से 100 रुपये तक। सैलरी रहने वाली है छप्पन हज़ार सौ से दो लाख पचास हज़ार रुपये। ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट जो कि अनमेरिड कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगली वैकेंसी है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन यानी कि सी डी एस। दोस्तों पोस्ट है इसमें चार सौ सत्तावन और दोस्तों एलिजिबिलिटी है ग्रेजुएशन और दोस्तों एज लिमिट है दो एक दो हज़ार एक से एक एक दो हज़ार छः के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। लास्ट डेट इसकी नौ जनवरी दो हज़ार चौबीस। एप्लीकेशन फीस है जीरो से दो सौ रुपये तक। सैलरी रहने वाली है छप्पन हज़ार सौ से दो लाख पचास हज़ार पर मंथ। दोस्तों ऑल इंडिया के unmarried male and female candidate इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ये फॉर्म ऑनलाइन भरना है। अगली वैकेंसी है और दोस्तों बहुत ही बड़ी वैकेंसी है उत्तर प्रदेश पुलिस की। दोस्तों पोस्ट इसमें साठ हज़ार दो सौ चौवालीस कांस्टेबल की वैकेंसी है। एलिजिबिलिटी इसमें ट्वेल्थ पास है और दोस्तों इसमें एज लिमिट रखी गई है अठारह से बाईस ईयर मेल कैंडिडेट के लिए, अठारह से पच्चीस ईयर फीमेल कैंडिडेट के लिए और अप्लाई डेट है सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार तेईस से सोलह जनवरी दो हज़ार चौबीस। एप्लीकेशन फीस है चार सौ रुपये ऑल कैटेगरी के कैंडिडेट और इसकी सैलरी रहने वाली है इक्कीस हज़ार सात सौ पर मंथ प्लस अलाउंस है। ये फॉर्म ऑनलाइन भरना है और ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अगली वैकेंसी है Indira Gandhi national open university. इसमें पोस्ट है दोस्तों एक सौ दो junior assistant typist stenographer. Eligibility इसमें twelfth pass and graduation. Age इसमें अठारह से तीस ईयर और इसकी दोस्तों लास्ट डेट ये बढ़ा दी गई है, ये छब्बीस दिसंबर दो हज़ार तेईस कर दी गई है। एप्लीकेशन फ़ीस है छह सौ से हज़ार रुपये तक है। सैलरी है उन्नीस हज़ार नौ सौ से इक्यासी हज़ार सौ रुपये पर मंथ। ऑल इंडिया के फीमेल एंड मेल कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यह फॉर्म भी ऑनलाइन है। अगली वैकेंसी है United India Insurance Company Limited. Post इसमें तीन सौ असिस्टेंट की। एलिजिबिलिटी है ग्रेजुएशन है। दोस्तों एज इसमें इक्कीस से तीस ईयर। लास्ट डेट है छः जनवरी दो हज़ार चौबीस से। एप्लीकेशन फीस है ढाई सौ से हज़ार रुपये और दोस्तों सैलरी है बाईस हज़ार चार सौ पाँच से और बासठ हज़ार दो सौ पैंसठ रुपये पर मंथ। ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और दोस्तों ये भी फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई करना है। अगली वैकेंसी है Uttar Pradesh subordinate service selection commission है। दोस्तों इसमें पोस्ट है दो सौ तिरासी नकावासी कार्टोग्राफर और दोस्तों एलिजिबिलिटी है ITI diploma UP triple S C PET दो हज़ार बाईस का स्कोर कार्ड। एज लिमिट है अठारह से चालीस ईयर। दोस्तों अप्लाई डेट है अठारह दिसंबर दो हज़ार तेईस से आठ जनवरी दो हज़ार चौबीस तक। एप्लीकेशन फीस मात्र पच्चीस रुपये है। सैलरी रहने वाली है उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर बानवे हज़ार तीन सौ रुपये तक। ऑल इंडिया के male and female candidate online form को फिलअप कर सकते हैं। वैकेंसी है Uttarakhand subordinate service selection commission है। दोस्तों पोस्ट इसमें दो सौ छत्तीस ट्रांसपोर्ट कांस्टेबल।
Executive constable, deputy executive को इंस्पेक्टर, हाउस कीपर, हॉस्टल मैनेजर। दोस्तों इसमें एलिजिबिलिटी है ट्वेल्थ पास और दोस्तों एज है इसमें 18 से बयालीस ईयर। लास्ट डेट है इकतीस दिसंबर 2023। एप्लीकेशन फीस है डेढ़ सौ से तीन सौ रुपये। सैलरी है इक्कीस हज़ार सात सौ से बानवे हज़ार तीन सौ रुपये पर मंथ। ऑल इंडिया के male and female online form को फिलअप कर सकते हैं। अगली वैकेंसी है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड। इसमें 1800 प्लस पोस्ट है। दोस्तों ट्रेड, टेक्निकल, ग्रेजुएशन, अप्रेंटिस की वैकेंसी है। एलिजिबिलिटी इसमें ट्वेल्थ पास, आईटीआई, डिप्लोमा या ग्रेजुएशन। एज इसमें 18 से 24 ईयर। लास्ट डेट है इसकी 5 जनवरी 2024। ये एक ईयर की ट्रेनिंग है और ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगली वैकेंसी है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, जो कि दोस्तों बहुत ही बड़ी वैकेंसी है। इसमें पोस्ट है छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस कांस्टेबल जीडी सीएपीएफ है। और दोस्तों एसएसएफ असम राइफल्स की वैकेंसी है। इसमें एलिजिबिलिटी है टेंथ पास है। एज है 18 से 23 ईयर। लास्ट डेट है इकतीस दिसंबर 2023। एप्लीकेशन फीस सौ रुपये रखा गया है। सैलरी है अठारह हज़ार से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये पर मंथ। ऑल इंडिया के male and female candidate online form को अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसी नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में जो बेल आइकन बनता है उसे प्रेस जरूर करें, जिससे कि जो भी मैं नया वीडियो लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त कर सकें। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। Thanks for watching.